फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohar welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, girls top, high neck और कैप पर अप्लाई कर सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, आप 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12 और लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन उल्टी साइड से शुरू होता है और 20 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, बच्चों के स्वेटर, गर्ल्स टॉप और हाई नेक पर बॉर्डर के बाद आपको जो फंदे बढ़ाने हैं वो आप इसमें सीधी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, उल्टी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। इस डिज़ाइन को अप्लाई करने के लिए आपको तीन बातों का इसमें ध्यान रखना होगा। सबसे पहला तो ये, बॉर्डर के बाद जहां पर आप 10 से 12 फंदे बढ़ाती हैं वहां आप इसमें 8 से 9 फंदे ही बढ़ा लीजिएगा। दूसरा, कार्डिगन और जैकेट पर इस डिज़ाइन को अप्लाई करने के लिए बॉर्डर के बाद आप इसमें तीन से चार फंदे घटा दीजिएगा, जिससे बॉर्डर का जो नीचे से चौड़ाई है और ऊपर की जो चौड़ाई है वो एक लेवल में आ जाएगी, नहीं तो हमारा नीचे से इसकी चौड़ाई कम हो जाएगी और ऊपर से ज़्यादा हो जाएगी। तीसरा फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन में ऊन थोड़ी ज़्यादा लगती है तो आप इसमें ऊन पहले से ही ज़्यादा लेके रखें ताकि आपकी ऊन कम ना हो। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ये 27 फंदे लिए हुए हैं। जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई है वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बताने जा रही हूँ, तो ध्यान दीजिएगा कि डिज़ाइन की पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो धागा पीछे करके छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ कर लीजिए और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर आप धागा पीछे कर लीजिए और नौ फंदे सीधे बनाइए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे सीधे बनाने के बाद फिर धागा अपनी तरफ कर लीजिए और तीन फंदे उल्टे बनाइए, एक, दो और ये तीन। आगे आपके जितने भी फंदे हो आपने इसको ऐसे ही रिपीट करते जाना है। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद नौ फंदे सीधे बनाने हैं, फिर तीन उल्टे बनाने हैं, नौ सीधे बनाने हैं और लास्ट में आपके देखिए तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे कर लीजिए और छह फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और सीधी साइड पर। दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पाँच फंदे आप उल्टे बनाइए, पहला फंदा उतारिए या बनाइए, आपकी मर्जी है। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये देखिएगा, जो फंदे हम इधर सीधे बनाएँगे वो इधर हमारे उल्टे होंगे, जो इधर हम उल्टे बनाएँगे वो इधर हमारे सीधे होंगे। तो जो ये हमारे यहाँ पर छह फंदे थे उसमें से हमने पाँच फंदे उल्टे बना लिए। अब धागा पीछे करेंगे, ये जो एक फंदा है इसके हम तीन फंदे बनाएँगे। देखिए, एक धागा अपनी तरफ करके इसी फंदे को दोबारा से सीधा बना देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर एक फंदे से तीन हो गए और ये जो तीन फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बनाए थे ये यहाँ सीधे हो जाएँगे। एक, दो और ये तीन। फिर ये देखिए बीच में हमने नौ फंदे उल्टी साइड पर सीधे बनाए थे जो यहाँ पर उल्टे हैं। तो धागा हमारा पीछे ही रहे और ये जो इसके साथ में एक फंदा है इसके हम तीन बनाएँगे। ये देख लीजिएगा, धागा पीछे करके इसे ऐसे सीधा बनाइए, फिर धागा अपनी तरफ करके इसी फंदे को दोबारा से सीधा बना देंगे। तो ये देखिए एक फंदे से तीन हो गए हैं, यहाँ भी ऐसे किया और यहाँ भी ऐसे ही किया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और सात फंदे उल्टे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर धागा पीछे करेंगे और जैसे हमने यहाँ पर किया ऐसे ही यहाँ पर करना है। इस एक फंदे पे तीन फंदे बनाएँगे। धागा पीछे करके फंदे को सीधा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ करके इसी फंदे को दोबारा से सीधा बना देंगे। तो यहाँ एक से तीन हो गए। अब जो तीन फंदे यहाँ उल्टे बनाए थे वो यहाँ सीधे हैं, तो इन तीनों को सीधा बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये तीन फंदे जो सीधे हैं इसके पास वाले एक फंदे के फिर से तीन करने हैं। तो ये देखिए पहले इसको सीधा बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ करके दोबारा से इसे सीधा बना देंगे। तो एक से तीन हो गए। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। तीसरी सिलाई पर देखिए पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ़ कीजिए। अब यहाँ पर हमारे नौ फंदे उल्टे बनेंगे, क्योंकि एक फंदे के तीन हमने यहाँ किए हैं, तीन पहले ही हमने उल्टे बनाए थे और एक फंदे के तीन हमने यहाँ पर किए हैं। तो ये नौ फंदे अब उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। अब धागा पीछे करके सात फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और नौ फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ, नौ। फिर धागा पीछे करेंगे और लास्ट के पाँच फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी चौथी सिलाई और सीधी साइड पर। चौथी सिलाई पर देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर अब हम एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद ये देखिए, ये जो दो फंदे उल्टे हैं इन दोनों को इस तरह से एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा एक फंदा कम हो गया है। धागा पीछे करेंगे और यहाँ से ये जो पत्ती है अब हमारी ये पत्ती बनना शुरू होएगी। एक फंदा आप सीधा बनाइए, क्योंकि ये जो हमने एक फंदे से तीन बनाए थे, इस एक फंदे को सीधा बना लीजिए। धागा अपनी तरफ करके फिर इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाएँगे तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली आ गई है। तो ये देखिए तीन फंदे से ये पांच फंदे हो गए हैं। अब यहाँ पर हमने जो दो का एक किया वो फंदा हम यहाँ पर बढ़ाएंगे, क्योंकि इन फंदे से तो हमारी पत्ती बनेगी। जो फंदे यहाँ घटेंगे वो हम यहाँ पूरे करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करके ये देखिएगा, ये जो नीचे धागा है इसको ऐसे उठा लीजिए और इसे उल्टा बुन दीजिए। फिर धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर जो हम फंदा कम करेंगे उसके लिए हम यहाँ पर एक फंदा बढ़ा लेंगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, इस धागे को ऐसे लेंगे और इसे उल्टा बुन देंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, ये जो एक फंदे के तीन किए हुए हैं, पहला फंदा आप इसका सीधा बनाइए, फिर धागा अपनी तरफ करके बीच वाले को सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बना देंगे तो एक जाली इधर आ गई। अब धागा अपनी तरफ कीजिए। अब यहाँ जो फंदा हमने बढ़ा लिया यहाँ पर इसको घटा देंगे। दो फंदे ये जो उल्टे हैं इनको एक साथ लेंगे, दो का एक कर देंगे। अब देखिएगा दो का एक हो गया, एक फंदा यहाँ कम हो गया। तो ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, और ये जो हमारे देखिएगा इस फंदे को हमने यहाँ पाँच रहने हैं। अब यहाँ दो का एक हो गया, फिर तीन फंदे बना लिए, यानी टोटल अब ये चार हो गए। जब ये वाले दो उल्टे फंदे यहाँ बचेंगे, इन दोनों को आपने एक साथ लेना है और दो का एक कम कर देना है। तो ये देखिए बीच में अब यहाँ पांच फंदे उल्टे बच गए हैं। धागा पीछे करेंगे, ये जो तीन फंदे हैं इन पर हम जाली बनाएंगे। तो पहले फंदे को सीधा, धागा अपनी तरफ करके फिर बीच वाले को सीधा, तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ और इस फंदे को सीधा बना देंगे। अब जो फंदा यहाँ घटाया उसको यहाँ बढ़ा लेंगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, इस धागे को ऐसे लेंगे और फंदा उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को ऐसे लेंगे और इसको यहाँ देखिए धागे पे हम एक फंदा बढ़ा देंगे। धागा पीछे करेंगे और ये तीन फंदे से हम जाली बनाएंगे। तो पहला सीधा, धागा अपनी तरफ करके फिर बीच वाले को सीधा बनाया तो जाली आ गई। धागा अपनी तरफ करके लास्ट का ये फंदा जो इसका तीसरा है ये सीधा बनाने से यहाँ भी जाली आ गई। धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ दो का एक करके एक फंदा घटा देंगे क्योंकि हमने यहाँ पर बढ़ा लिया था। फिर लास्ट में जो तीन फंदे बचे उन्हें उल्टा बना देंगे। चार सिलाइयाँ इस डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और उल्टी साइड पर। पांचवी सिलाई पर देखिएगा, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद ये देखिएगा यहाँ पांच फंदे उल्टे बनाइए। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब धागा पीछे कीजिएगा और ये जो फंदा हमने बढ़ाया था इसे आप सीधा बना दिए। फिर धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर आप धागा पीछे कीजिए, ये जो एक फंदा हमने इस धागे पर बढ़ाया था इसे यहाँ सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। धागा पीछे करेंगे और बीच के पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे और पाँच फंदे यहाँ उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा पीछे करेंगे, ये देखिए ये फंदा हमने बढ़ाया था तो इसे सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, ये जो फंदा हमने बढ़ाया था इसे सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करके पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। धागा पीछे करके लास्ट के चार फंदे सीधे। पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी छठी सिलाई और सीधी साइड पर। छठी सिलाई पर देखिएगा, एक और ये दो। दो फंदे बनाने के बाद ये वाले जो दो फंदे उल्टे हैं इन दोनों को एक साथ लीजिए और दो का एक कर दीजिए। अब धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए इस फंदे पर फिर से हमने जाली बनानी है तो धागा अपनी तरफ करेंगे और इसको सीधा बुन देंगे तो यहाँ फंदा बढ़ गया है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये वाले जो दो फंदे हैं इन्हें सीधा बनाएंगे, एक और ये दो। अब जो फंदा हमने यहाँ पर कम किया उसको हमने यहाँ पर बढ़ाना है तो धागा अपनी तरफ करेंगे, इस धागे को ऐसे उठाएंगे और इसे उल्टा बुन देंगे। अब ये एक फंदा और है, इसे भी उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ कीजिए, एक फंदा उल्टा। अब हमने यहाँ पर एक फंदा बढ़ाना है क्योंकि यहाँ हमें घटाना है तो इस धागे को ऐसे लेंगे और यहाँ पर फंदा बढ़ा देंगे। धागा पीछे करके अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ कीजिए और इस वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो सीधे, एक और ये दो, तो यहाँ भी जाली आ गई। अब जो फंदा यहाँ पर हमने बढ़ा लिया है उसको यहाँ पर घटा देंगे। ये दो फंदे इस तरह से लेंगे और दो का एक कर देंगे। अब ये एक फंदा बीच में आप इस तरह से उल्टा बना लीजिए और यहाँ भी दो का एक कर दीजिए। अब जो फंदा यहाँ घटाया है वो हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो धागा पीछे करेंगे, पहले हम पत्ती के फंदे बनाएंगे। देखिए एक, दो, धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को सीधा बनाने से यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो।
अब यहाँ हमने फंदा बढ़ाना है। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस धागे को ऐसे लेंगे और इसको उल्टा बुन देंगे। अब एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और ये एक फंदा उल्टा। अब एक फंदा फिर यहाँ से बढ़ाना है तो इस धागे को लेंगे और इसे ऐसे उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे करके दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इसे सीधा बना दीजिए तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ़ करके दो सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और यहाँ दो का एक कर दीजिए और जो लास्ट के दो फंदे हैं उन्हें आप उल्टा बना लीजिए। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। सातवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे हैं वैसे ही बनाने हैं, तो मैं आपको एक बार बना कर ही दिखा देती हूँ। देखिए एक, दो, तीन, फिर धागा अपनी तरफ कीजिए और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे कीजिए और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे कीजिए और यहाँ दो फंदे सीधे बनाने, क्योंकि हम यहाँ जो धागा उठाकर बना रहे हैं वो यहाँ सीधे हो जाएँगे। एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ कीजिए और सात फंदे उल्टे। तो इस तरह से करते हुए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाकर पूरा कीजिए। सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी आठवीं सिलाई और सीधी साइड पर। आठवीं सिलाई पर देखिए एक फंदा आप ये उल्टा बना लीजिए। अब ये वाले जो दो फंदे हैं इन दोनों को एक साथ लीजिए और दो का एक कर दीजिए, तो यहाँ हमारा फंदा कम हो गया। धागा पीछे करेंगे और ये देखिए एक, दो और ये तीन। तीन फंदे ये पत्ती के सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए और इस फंदे को सीधा बना दीजिए, तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे आप सीधे बनाइए, एक, दो और ये तीन। अब धागा अपनी तरफ कीजिएगा और देखिएगा यहाँ हमें फंदा बढ़ाना है, क्योंकि यहाँ हमने पहले घटा दिया है, तो यहाँ से इस धागे को उठाएँगे और एक फंदा ऐसे उल्टा बना देंगे। अब ये जो आगे दो हैं इन्हें भी उल्टा कर लेंगे, एक और ये दो। तो ये देखिएगा यहाँ से जो तीन फंदे कम हुए वो हमने यहाँ पर बढ़ाए हैं। धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, एक, दो। अब यहाँ से हमें एक फंदा फिर से बढ़ाना है। इस धागे को ऐसे उठाएँगे और फंदा उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे करके तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। अब धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इस फंदे को सीधा बना देंगे तो जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करके अब देखिए यहाँ बीच में सिर्फ़ तीन फंदे बचे हैं तो इन तीनों को एक साथ लेंगे और तीन का एक कर देंगे। धागा पीछे करेंगे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करके ये देखिए ये एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ़ करके ये तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर देखिएगा धागा अपनी तरफ़ कर लीजिए और यहाँ एक फंदा इस तरह से ये जो नीचे धागा है इसके उठाइए और यहाँ उल्टा बुन दीजिए तो यहाँ फंदा बढ़ गया है। अब ये दो फंदे उल्टे हो गए तो यहाँ हमारे तीन उल्टे बन गए हैं। धागा पीछे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ़ करके दो उल्टे, एक और ये दो। अब एक फंदा फिर से यहाँ इस धागे को उठाइए और उल्टा बुनकर बढ़ा दीजिए। धागा पीछे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करके इस एक फंदे को सीधा बनाइए। फिर धागा अपनी तरफ़ करके तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। अब जो फंदा यहाँ पर बढ़ाया, धागा अपनी तरफ़ करके पहले आप दो का एक कीजिए, फिर लास्ट के फंदे को उल्टा बना दीजिए। अब आ जाइए इसकी उल्टी सिलाई और नौवीं सिलाई पर। उल्टी सिलाई पर आपने वही करना है, जो सीधे हैं वो सीधे बनाने हैं, जो उल्टे हैं वो उल्टे बनाने हैं। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी दसवीं सिलाई और सीधी साइड पर। दसवीं सिलाई को देखिएगा, पहले दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। अब धागा पीछे करके आप नौ फंदे सीधे बनाइए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। इस सिलाई पर हमें यहाँ पर जाली नहीं डालनी है, इन फंदों को हमने ऐसे ही सीधा बुन देना है। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और तीन फंदे उल्टे बनाइए। फिर आप धागा पीछे कीजिए और ये जो तीन फंदे हैं इन्हें सीधा बनाइए, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे कीजिए और नौ फंदे सीधे बनाइए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। ये नौ फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ कीजिए और ये देखिए जो बीच में एक फंदा है इसे उल्टा बनाइए, फिर धागा पीछे कीजिए और नौ सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ़ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे जो तीन सीधे हैं उन्हें सीधा बनाइए, फिर धागा अपनी तरफ़ करके जो तीन उल्टे हैं उन्हें उल्टा बनाइए, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे और नौ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। ग्यारहवीं सिलाई पर आपको जो फंदा जैसा दिखे वैसा ही बना दीजिए। ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी बारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। बारहवीं सिलाई पर भी आपने ऐसे ही करना है, जो फंदे उल्टे हैं वो उल्टे बनाइए और जो सीधे हैं उन्हें सीधा बनाइए। इस तरह से करते हुए आप इसकी बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कीजिए। ये देखिएगा फ्रेंड्स, इस तरह से ये बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुके हैं। अब आ जाइए इसकी तेरहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। तेरहवीं सिलाई पर फिर से आपने वही करना है, जो फंदे सीधे हैं उन्हें आप सीधा बनाइए और जो उल्टे हैं उन्हें आप उल्टा बनाइए। तेरह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी चौदहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। चौदहवीं सिलाई को ध्यान से देखिएगा, ये दो फंदे आप उल्टे बनाइए, एक और ये दो। अब धागा पीछे कर लीजिए। जो ये पत्ती हमने फंदे बढ़ाकर ऐसे बनाई थी, अब इसे हमें बंद करेंगे। देखिए इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब बीच में देखिए ये दो का एक किया तो एक फंदा ये हो गया, एक ये दो, तीन, चार, पाँच, क्योंकि यहाँ अब हमारे जो नौ थे वहाँ सात हो जाएँगे। और ये देखिएगा छः। अब ये जो दो फंदे सीधे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो यहाँ हमारे सात सीधे रह गए। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे। अब देखिए ये जो नौ फंदे पत्ती के हैं, पहले फंदे को ऐसे लेंगे, पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक। अब ये जो बीच में फंदे सीधे हैं इन्हें आप सीधा बनाइए।
और ये देखिए इस तरह से अब ये वाले जो दो फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के आप दो का एक कर दीजिए। तो यहाँ पर अब सात फंदे रह गए हैं। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और ये बीच में जो एक फंदा उल्टा है इसे उल्टा बनाइए। धागा पीछे करके इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे और बीच के फंदे इसके सीधे। इस तरह से करते हुए ये पत्ती हमारी अब बंद होनी शुरू हो जाएगी। अब ये वाले दो फंदे हैं, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ और तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, तीन सीधे, एक, दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ़ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे करेंगे, फिर से इस पत्ती को बनाएँगे तो इसे पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और ये देखिए छः, आगे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के दो का एक किया तो ये सात, धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, पंद्रहवीं सिलाई उल्टी साइड है। जो फंदा आपको जैसा दिखे वैसे ही बना दीजिए। उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी सीधी साइड पर। सीधी साइड पर देखिए ये दो फंदे आप उल्टे बना लीजिए, एक और ये दो। धागा पीछे करके अब ये देखिए इस पत्ती वाले इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब ये देखिए बीच में एक और ये दो, तीन, यानी टोटल हमारे यहाँ पर पांच फंदे बचेंगे। ये सीधा और ये सीधा। आगे की साइड से सिलाई डाल के आप यहाँ दो का एक कर दीजिएगा। ये हमारी सोलहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। अब देखिएगा यहाँ हमारे पांच फंदे बच गए हैं, तीन उल्टे बनाइए, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे और बीच के तीन सीधे हैं तो सीधे एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे करेंगे और पत्ती के फंदे फिर से घटाएंगे तो इस फंदे को लेंगे, पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो का एक करने के बाद देखिए ये एक हो गया, क्योंकि ये हमने दो का एक किया है तो दो फंदे बन गए, तीन, चार। अब ये वाले जो दो सीधे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो यहाँ अब हमारे सिर्फ पांच फंदे बच गए। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा। अब धागा पीछे कीजिए और इस पत्ती वाले फंदे को फिर घटाएंगे तो पलट के सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, एक हो गया, दो, तीन, चार। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो यहाँ पांच फंदे बच गए। धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे और तीन सीधे। फिर धागा अपनी तरफ़ करके तीन उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे और पत्ती के फंदे घटाएँगे तो इसे लेंगे, पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे और यहाँ भी हमने दो का एक करना है तो आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो यहाँ पाँच बच गए। लास्ट के दो फंदे उल्टे। सोलह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, सत्तरवीं सिलाई उल्टी साइड पर जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बनाइए। सत्रह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी अट्ठारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। अट्ठारहवीं सिलाई पर देखिए ये दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे कीजिएगा और इस पत्ती वाले फंदे को पलट के सीधा कर लीजिए। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। अब बीच में एक फंदा ये सीधा बनेगा क्योंकि यहाँ सिर्फ अब तीन फंदे बचेंगे, एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक फंदा कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ और तीन उल्टे, एक दो और ये तीन, धागा पीछे और तीन सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे। फिर धागा पीछे कर लीजिए और पत्ती के फंदे हमने घटाने हैं तो इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, यहाँ हमारे तीन ही बचेंगे। आगे की साइड से सिलाई डाल के फिर से दो का एक करेंगे तो यहाँ देखिए तीन हो गए। फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, एक बीच में बनाया, फिर आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे और तीन सीधे, धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे कीजिए और यहाँ पत्ती के फंदे बनाने हैं तो इसके लेंगे, पलट के इसको सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, एक सीधा बनाया, फिर आगे से सिलाई डाल के दो का एक और लास्ट के दो फंदे उल्टे। अट्ठारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। उन्नीसवीं सिलाई उल्टी साइड पर जो फंदा जैसा दिखे वैसा बनाइए। उन्नीस सिलाई कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी बीसवीं सिलाई सीधी साइड और इसकी लास्ट सिलाई पर। बीसवीं सिलाई पर देखिए कैसे करेंगे। सत्ताईस फंदे थे हमारे और सत्ताईस ही अभी सिलाई में बच जाएँगे, जितने थे वो हमारे घट जाएँगे। ये देखिए एक, और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा आप पीछे कीजिए। ये जो बीच में फंदा है इसको ऐसे लीजिए, इस पहले वाले को उतार के आप आगे कर दीजिए और बीच वाले को यहाँ ऐसे करके। अब आगे की साइड से आप सिलाई डाल लीजिए। इनको आप पहले लूज कर सकती हैं अगर आपको ऐसे टाइट लगे तो। फिर आगे से सिलाई डाल के इन तीन फंदे का आप एक फंदा इस तरह से बना दीजिए तो ये पत्ती हमारी यहाँ बंद हो जाएगी। फिर धागा अपनी तरफ तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ, एक, दो और ये तीन उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे। अब इस वाली पत्ती को बंद करेंगे, इसको छोड़ देंगे, बीच वाले को ऐसे लेंगे, इसको उतार के यहाँ डाल देंगे और बीच वाले को सबसे आगे करेंगे। फिर आगे की साइड से सिलाई डाल के तीन फंदे का यहाँ एक कर देंगे तो ये देखिए ये पत्ती हमारी बंद हो चुकी है। एक फंदे से हमने नौ बनाए थे, नौ से वापस एक हो गया है। धागा अपनी तरफ करेंगे और ये एक उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, इस पत्ती को भी बंद करेंगे तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इस पहले को उतार के यहाँ लाएंगे और बीच वाले को यहाँ पर। अब आगे की साइड से सिलाई डाल के इन तीन फंदे का एक कर देंगे और पत्ती को बंद कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे करके इस पत्ती को भी बंद करेंगे तो बीच वाले फंदे को पीछे से ऐसे लेंगे, इसको उतार के यहाँ डाल देंगे और बीच वाले को सबसे आगे। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन तीन फंदे का एक फंदा कर देंगे और पत्ती को बंद कर देंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, 20 सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं 20 सिलाइयों को आपने बार-बार दोहराते जाना है। नेक्स्ट बार के लिए जब आप इसे शुरू करेंगे तो उल्टे साइड से आपने वही करना है, छह फंदे सीधे, तीन उल्टे, नौ सीधे, तीन उल्टे, नौ सीधे, तीन उल्टे और लास्ट में आपके छह फंदे सीधे आएंगे तो वो इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.